नमस्कार दोस्तों, कल एक बड़ी खबर आई है भारत और चाइना की तरफ से। बताया जा रहा है कि चाइना के foreign minister भारत के विजिट पर आ सकते हैं in the month of March. March के आखिरी हफ्ते में उनके द्वारा भारत का दौरा किया जा सकता है। ये आप देख पाओगे, India China in talks over foreign minister Wang Yi visit. तो इसको हम डिटेल से समझेंगे, इसका सिग्निफिकेंट क्या है और ये इतना मायने क्यों रखता है। खासकर आपको पता होगा गलवान वैली के वैली में जो इंसिडेंट हुआ था उसके बाद से काफी ज्यादा तनाव हो गया था दोनों देश के बीच में। काफी कुछ जानने को इस वीडियो में, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, कोई भी कोर्स अगर आप परचेज करते हैं study iq पर, चाहे यूपीएससी हो, बैंकिंग, जुडिशरी कुछ भी हो, या फिर स्टॉक मार्केट का ही कोर्स क्यों ना हो, आपको कोड इस्तेमाल करना है अंकित 33, क्योंकि इसके माध्यम से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए सबसे पहले हम यहां पर देखते हैं अभी एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, मीडिया के अंदर ये खबर चल रही है कि मे भी जो तनाव है भारत और चाइना के बीच में उसमें कुछ सुधार हो सकता है। यहां पर एक टर्नअराउंड हो सकता है क्योंकि भारत के दौरे पर आ सकते हैं वहां के foreign minister. ध्यान रखिएगा, जो wang yi हैं वो चाइना के स्टेट काउंसलर भी हैं, एक बड़ा पद होता है चाइना के अंदर, तो foreign minister भी हैं, स्टेट काउंसलर भी हैं, तो एक बड़ा पद जो है वो भारत के विजिट पर आएगा। तो जाहिर सी बात है कि जो तनाव बन रहा था भारत और चाइना के बीच में उसमें कुछ सुधार हो सकता है। और ये पहला विजिट होगा स्पेशली जो गलवान वैली में इंसिडेंट हुआ था 2020 में, और उसके बाद से कोई ज्यादा चीजें आगे मूव नहीं कर पाई हैं। और बताया जा रहा है कि भारत ने जो प्रपोजल है वो रिसीव कर लिया है और इसको लेकर अभी कंसिडरेशन जारी है। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि जो प्रपोजल है वो चाइनीज साइड की तरफ से दिया गया है, चाइना ने ही यहां पर कहा है कि हम जो है इस तरह का विजिट करवाना चाहते हैं, तो देखते हैं वो होता है कि नहीं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जो विजिट है ना वो साउथ एशिया का पार्ट ही है, मतलब कि जो wang yi अगर भारत आते हैं तो वो पूरे साउथ एशिया के दौरे पर आएंगे। प्रॉब्ली नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, पाकिस्तान का भी विजिट होगा। इनफैक्ट नेपाल में तो इसकी खबर चल रही थी, मंडे को ही नेपाल के अंदर जो मीडिया है उन्होंने रिपोर्ट किया कि चाइना के foreign minister काठमांडू आएंगे ऑन ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च और दो दिन का ये विजिट होगा। वहां पर वहां के जो प्राइम मिनिस्टर हैं शेर बहादुर दुबा और जो foreign minister हैं नेपाल के, उनके साथ मुलाकात होगा। अब देखिए नेपाल के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आपको पता होगा रिसेंटली जो है नेपाल ने यहां पर क्लियर कर दिया है कि यूएस का जो प्रोजेक्ट था मिलेनियम चैलेंज कॉर्पोरेशन, जिसको लेकर काफी विरोध हो रहा था नेपाल के अंदर, बहुत सारे लोग सड़कों पर आ गए थे, तो वो नहीं चाहते थे कि नेपाल यूएस के साथ जाए, और इसी को देखते हुए कहीं ना कहीं जो foreign minister का विजिट है नेपाल के अंदर उसमें कुछ बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किया जाएगा, तो वो नेपाल के पर्सपेक्टिव से हो गया। यहां तक अभी क्लियर नहीं हो पा रहा है कि क्या जो foreign minister का विजिट होगा भारत में, क्या वो नेपाल आने के पहले होगा भारत में या फिर नेपाल विजिट करने के बाद वो भारत आएंगे, वो अभी समय बताएगा। लेकिन यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं कि जो भूटानी साइड है, जो भूटान है, वो बहुत इंटरेस्टेड नहीं है चाइनीज साइड को रिसीव करने के लिए, क्योंकि वहां पर अगेन जो डोकलाम वगैरह वाला इशू है उनकी तरफ से वो अलग देखने को मिलेगा, तो भूटान उतना ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं लग रहा है, तो वो एक पर्सपेक्टिव आपको देखना है। अब भारत की तरफ से अगर हम इसका सिग्निफिकेंस देखें तो काफी ज्यादा मायने रखता है। अगर मान लीजिए ये विजिट को एक्सेप्ट कर लिया जाता है मोदी गवर्नमेंट के द्वारा तो एक काफी बड़ा शिफ्ट आएगा अभी तक जो सरकार ने स्टैंड लिया है। क्योंकि आपने सुना होगा कि अभी तक जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, उन्होंने बार बार इस चीज को कहा है कि बिजनेस एज यूजुअल नहीं चलेगा जब तक दोनों देश के बीच में जो डिसएंगेजमेंट और डी एस्केलेशन नहीं हो जाता। मतलब कि भारत का सिंपल मांग है कि चाइना जो है वो अपनी बड़ी जो मैसिव ट्रूप को खड़ा कर रखा है एलएसी पर, उसको पहले पीछे हटाए। तो जब तक डिसएंगेजमेंट और डी एस्केलेशन नहीं हो जाता तब तक हम चाइना से बातचीत नहीं करेंगे, ऐसा क्लियरली स्टैंड लिया हुआ था अभी तक एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर एस जयशंकर के द्वारा। लेकिन अब अगर ये विजिट होता है तो ये जो स्टैंड है भारत का वो कहीं ना कहीं पीछे हट जाएगा और रिश्तों में सुधार करने की यहां पर बात चल जाएगी, ये आप कह सकते हो। वैसे ये सिग्निफिकेंस इसलिए भी रखता है क्योंकि उनके विजिट के पहले मोस्ट प्रोबेबली जो जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं फूमियो किशिदा, आपको पता ही है नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं शिंजो आबे के बाद, तो उनका अभी तक विजिट नहीं हुआ था भारत में, तो ये पहला विजिट होगा। इसके अलावा इंडिया ऑस्ट्रेलिया वर्चुअल समिट भी कंडक्ट होगा। और ये दोनों चीजें अगर आप देखोगे ना तो वो चाइना का जो रवैया है उसके ऊपर फोकस करने वाले हैं। मतलब दोनों भारत और इन दोनों के देश के बीच में, ऑस्ट्रेलिया और जापान के बीच में जो भी बातचीत है वो तो होगा ही, लेकिन इसके अलावा चाइना का जो रवैया है इंडो पैसिफिक रीजन में यूक्रेनियन क्राइसिस को लेकर सारी चीजों के बारे में बात कही जाएगी। और उसके बाद चाइना की तरफ से ये विजिट है, इसी की वजह से ये काफी सिग्निफिकेंट रखता है। जहां तक यूक्रेन क्राइसिस इस समय जो चल रहा है तो आपने देखा ही होगा कि भारत और चाइना के द्वारा जो स्टैंड लिया गया है वो लगभग सेम आपको देखने को मिलेगा। चाहे यूएन सिक्योरिटी काउंसिल हो, ह्यूमन राइट्स काउंसिल हो, वहां पर दोनों देश ने, भारत और चाइना ने यहां पर जो रेजोल्यूशन है उसको एब्सटेन किया है, मतलब कि उसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं किया है, यस और नो, मतलब कि एक मिडिल ग्राउंड लेने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा आपको यह भी याद रखना है कि जो ब्रिक्स देशों का समूह है बी आर आई सी एस, तो इसका जो चेयर है इस समय वो चाइना है। तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी रखता है क्योंकि आप समझिए कि कोविड नाइनटीन काफी हद तक कम हो रहा है, ऑल्दो चाइना में कुछ केसेस वगैरह आ रहे हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि रेगुलेशंस लिफ्ट अगर होते हैं तो यहां पर इन पर्सन समिट होगा ब्रिक्स देशों का, तो जिसमें प्रोबेबली हो सकता है शायद प्राइम मिनिस्टर मोदी का विजिट हो, लेकिन ये काफी हद तक डिपेंड करेगा कि अभी सुधार किस तरह, अभी प्रेजेंट सिचुएशन आप देखोगे तो कहीं से नहीं लगता कि प्राइम मिनिस्टर मोदी चाइना जाएंगे, लेकिन हो सकता है कि कहीं ना कहीं उसी को बिल्ड करने के लिए जो foreign minister हैं वो भारत आ रहे हैं ताकि रिश्तों में सुधार हो और आगे चलकर दोनों देश के जो लीडर हैं वो बातचीत कर पाएं। वैसे मैं आपको बता दूं कि इसमें रशिया का काफी बड़ा रोल हो सकता है, क्योंकि 2021 दिसंबर में आपको याद होगा व्लादिमीर पुतिन भारत के दौरे पर आए थे और उसमें वहां पर उन्होंने इंडिकेट किया था कि रशिया जो एक, एक समिट ऑर्गेनाइज कर सकता है between Russia, India and China, मतलब भारत चाइना में जो भी प्रॉब्लम चल रही है उसमें सुधार करने के लिए र-, रशिया जो है वो कुछ हद तक मदद कर सकता है, ताकि आगे चलकर प्राइम मिनिस्टर मोदी और शी जिनपिंग वो एक साथ फेस टू फेस आ सकें और आपस में जो, जो, जो भी सोल्यूशन है उसको निकालने की कोशिश की जाए।
वैसे अगर आप देखोगे तो जब से ये एलएसी का स्टैंड ऑफ हुआ है तो दोनों देश के जो लीडरशिप हैं वो वर्चुअल मीटिंग के माध्यम से आए हैं। इन पर्सन मीटिंग आप देखोगे तो नहीं हो पाया है, लेकिन वर्चुअल मीटिंग जैसे एससीओ का समिट हो गया, Shanghai cooperation organisation, Brazil Russia India जो ब्रिक्स वाला समिट है उसमें भी दोनों देश आ, आ, आए थे। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी कई सारी चीजें बोली थी चाइना को लेकर, इनडायरेक्टली बोला हो लेकिन ये बोला गया था। इसके अलावा जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब और जो चाइना की जो विजिट पर आ सकते हैं, इन दोनों के बीच में भी मॉस्को में एक बार मुलाकात हुआ था सितंबर 2020 में एससीओ समिट के दौरान, और सितंबर 2021 में अगेन दुशानबे, वहां पर भी ये मीटिंग हुई थी दोनों देश के लीडर्स के बीच में। तो देखते हैं आगे ये होता है कि नहीं, लेकिन कंक्लूजन में मैं आपको बता दूं कि अभी प्रेजेंट में क्या है ना कि जो भी डिसएंगेजमेंट की बात है, तो देखो अभी तक चीजें पूरी नहीं हो पाई हैं। अभी तक अगर आप देखोगे तो एक तो जो गलवान वैली में इंसिडेंट हुआ था वहां पर डिसएंगेजमेंट हुआ है, दूसरा जो पैंगोंग वाला जो एरिया हो गया वहां पर डिसएंगेजमेंट हुआ है, फिर हॉट स्प्रिंग और गोगरा पोस्ट में आपको दो चीजें देखने को मिलेंगी, एक है पेट्रोलिंग पॉइंट 15, एक है पेट्रोलिंग पॉइंट 17A। तो 17A वाला जो मामला है वो सुलझ गया है, लेकिन पेट्रोलिंग पॉइंट 15 वाला मामला अभी तक नहीं सुलझा है, जो कि गोगरा हॉट स्प्रिंग एरिया में देखने को मिलता है। तो प्रॉबेबली बताया जा रहा है कि अभी जो फिफ्टींथ राउंड ऑफ टॉक हुआ था उसके बाद से ये जो मामला है गोगरा वाला ये भी सुधर सकता है। इसके बाद जो है जो दो एरियाज बचेंगे डिसएंगेजमेंट के लिए वो है आपका देपसांग प्लेन, ये जो नदर्न साइड में आप देख रहे हो ऊपर देपसांग प्लेन ये वाला हो गया, और जो नीचे एक डेमचौक एरिया आता है ये सदर्न साइड में आपको मिलेगा, ठीक है, वहां पर ये दो ही एरियाज बचेंगे जहां पर फर्दर हमें रेजोल्यूशन की आवश्यकता है। लेकिन इन सभी चीजों के बावजूद भी मैं यहां पर यही कहूंगा कि भारत को काफी सतर्कता से कदम बढ़ाना चाहिए। क्यों? उसका एक बहुत बड़ा एग्जांपल आपने देखा होगा, क्योंकि आपको याद हो तो जो पैंगोंग के अंदर बेसिकली क्या हुआ था कि ये वाले फिंगर फोर तक ये लोग आ गए थे यहां पर, ठीक है, यहां से करीब एलएसी जाता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल ये वाला, और इधर वाला अक्साई चीन की तरफ हो जाता है, और ये भारत वाला। तो यहां पर अगर आप देखोगे तो ये फिंगर फोर तक आ गए थे, और उसके बाद से हमने इस जो सदन वाला बैंक है उस पर अच्छे से अपना जो है अपने आप को जमा लिया था, और चाइना इसकी वजह से कमजोर हुआ था और उसने अपनी आर्मी को फिर पीछे कर लिया। तो चाइना को समझ में आ गया कि यहां पर अगर उसको एडवांटेज चाहिए तो कुछ ब्रिज बनाना पड़ेगा पैंगोंग लेक पर, और इसीलिए रिसेंट खबर यहां पर आई थी कि चाइनीज ब्रिज बना दिया गया है पैंगोंग सो पर, कुछ सैटेलाइट इमेजेस में बताया जा रहा है, ताकि कल के डेट में फिर से कोई प्रॉब्लम होता है तो अपने आर्मी को आराम से इधर भेज पाएंगे। तो ये भारत को थोड़ा सा सोच समझकर चीजों को परख कर देखना होगा, क्योंकि पहले भी यही हुआ था कि जब हम एडवांटेज पोजीशन पर थे साउथ बैंक पर, हमने अपने ट्रूप्स को हटा लिया ये सोचकर कि बाकी जो एरियाज हैं जो चाइना और भारत के बीच में ये जो बाकी के एरियाज हैं वहां से भी चाइना अपनी आर्मी को हटाएगा, लेकिन चाइना ने ऐसा नहीं किया। तो ये जो डबल स्टैंडर्ड है कहीं ना कहीं चाइना अपनाता रहता है। तो लेट्स सी कि किस तरह से चीजें होंगी, बट आई होप कि ये जो वीडियो था रिगार्डिंग चाइना foreign minister का विजिट को लेकर इसका सिग्निफिकेंस क्या है वो आपको समझ में आया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हैं भारत चाइना के बीच में जो बॉर्डर है उसको मैकमोहन लाइन कहा जाता है, आपको पता ही होगा, लेकिन क्या आप बता पाएंगे इसको डिटरमाइन कब किया गया था, कौन से समय में किया गया था? ये चार ऑप्शन है, इसको ध्यान से पढ़ना। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली यूज दिस कोड। और इसके अलावा आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.